नमस्कार, ThePrint इंटरव्यूज़ में आपका स्वागत है। हम आज पटना में हैं और हमारे साथ है Santosh Suman जी, जो कि Hindustani Awami Morcha या, यानी कि हैम के नेता हैं और Bihar सरकार के पूर्व मंत्री हैं। सर, हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी जी धन्यवाद।
अम, पहले प्रश्न आपसे पूछना चाहूँगी कि जो आपका रेजिग्नेशन था Bihar सरकार से, Mahagathbandhan से जो आपका एग्जिट था, उसके सर्कमस्टांसेस क्या थे? ऐसा कदम आपने क्यों लिया?
देखिए, सिंपल सी बात थी, हम लोग का जो अस्तित्व है Bihar में, जिन मुद्दों को लेकर के हम आगे बढ़े हैं, खास करके गरीब को आगे बढ़ाना है और गरीब में भी जो दलित होते हैं, जिनको हम अनुसूचित जाति बोलते हैं, और उसमें भी कुछ समाज यहाँ पर कुछ जातियाँ हैं जो बहुत ही गरीब है और जिनका शैक्षणिक रूप से और सामाजिक रूप से और राजनीतिक रूप से आप बात करें तो बहुत नीचे हैं, नीचे स्तर पर हैं और राजनीतिक भागीदारी नगण्य है और कहीं पर उनकी भागीदारी नहीं। उनकी आवाज़ बनने के लिए एक ऐसी घटनाक्रम हुई Bihar में, जो एक पार्टी बना जिसका नाम हम है और उसके संस्थापक आदरणीय श्री Jitan Ram Manjhi जी और बहुत सारे लोग उस समय के बड़े नेता लोगों ने मिल के किए। और एक प्रस्ताव हम लोग को इस बीच में आया जनता दल यूनाइटेड की तरफ से कि अब अपनी पार्टी को मर्ज कर लीजिए। तो जब मर्जर का प्लान आया तो हम लोग के पास बहुत सारे बातें बोली गई, वो बातें मीडिया में नहीं बोली जाती है, लेकिन हम लोग ने मीटिंग की और मीटिंग कर कर के एक ही लाइन में सबका स्वर था कि हम लोग अपना अस्तित्व को बचा के रखेंगे और जिन मुद्दों के लिए पार्टी बनाए हैं, जिन उसूलों पर हमको चलना है और जिनके लिए काम करना है, उनकी आवाज़ को दबनी नहीं चाहिए। इसलिए हम लोग स्वेच्छा से अपनी सरकार से हम अलग हो गए ताकि हमारा अस्तित्व बना रहे और हम आगे संघर्ष का रास्ता अपनाएंगे।
सर, जैसे कि आपने अभी कहा कि एक मर्जर का प्रस्ताव आया था Nitish Kumar जी की तरफ से, सो ये अचानक आया था, ये कई महीनों से चल रहा था, इस पे कोई चर्चा कब पहली पहली बार आया था ये?
जी। देख देखिए इधर पता नहीं क्या है, विगत जो हमारा रेजिग्नेशन हुआ, रेजिग्नेशन से एक महीने पहले से इस तरह का बातें चल रही थी। हुआ क्या कि माननीय Nitish Kumar जी के प्रति हम लोग की श्रद्धा है और हम लोग का विश्वास था और हमारे नेता आदरणीय श्री Jitan Ram Manjhi जी भी उन, उनके साथ काम किए हैं और उनके बीच में अच्छी ट्यूनिंग थी। लेकिन अभी जिस हिसाब से उनके आसपास के कुछ लोग हैं जो पार्टी को हाईजैक करना चाहते हैं और उनके जितने शुभचिंतक हैं उनको अलग करने की कोशिश में कोई बताया होगा कि आपके साथ ये नहीं रह पाएंगे, नहीं चल पाएंगे, एक अविश्वास पैदा किया गया। उसके कारण वो हम लोग से पूछे कि ऐसी क्या बात है, हम कि ऐसी कोई बात नहीं है, दूसरे दल के नेता से बात होती रहती है हमारी और वो बात होती है तो निश्चित तौर पर राजनीतिक बात होती है और बहुत सारी बातें होती है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम लोग आपसे अलग होंगे, आपके साथ जाएंगे। लेकिन उनके तरफ से बोला गया हो कि नहीं इन लोग ऐसी बात है, मैंने शंका आया तो उस शंका का कोई निष्पादन होता नहीं, कोई निपटारा है नहीं और उसको दूर भी नहीं किया जा सकता है। जब किसी व्यक्ति के प्रति, आपके प्रति या हमारे प्रति, किसी के प्रति किसी को कुछ होता है तो उससे हम बेहतर समझें कि सब जो बातें हैं, ऑकवर्ड सिचुएशन बन रहे हैं, तो हम लोग को लगा कि हम लोग को अलग हो जाना चाहिए। तो एक महीने पहले से इस तरह की बातें चल रही थी।
सर, रेजिग्नेशन के दौरान आपने एक चीज़ कहा था कि आप सरकार सरकार से रेजिग्नेशन दे रहे हैं, पर आप Mahagathbandhan में रहेंगे। पर
निश्चित तौर पर हमने वो बात बोली थी, इसका कारण यही था कि हम लोग Nitish Kumar जी के प्रति हमारी सहानुभूति थी, हमारे दल की भी थी, हमारे सभी लोग कार्यकर्ताओं का, और हम लोग चाहते थे कि Nitish Kumar मजबूत रहें और ठीक है हम मंत्री न रह सकें लेकिन हम उनके साथ चलने को तैयार हैं। लेकिन हमने वो ये भी बोला था कि उनके दल के जो बड़े घटक दल हैं, अगर उनके तरफ से इच्छा होगी तभी न रहेंगे। लेकिन राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव जी और राष्ट्रीय अध्यक्ष जनता दल यूनाइटेड दोनों ने एक लाइन में बोला, तो हम लोग उसी दिन स्वेच्छा से बोले कि नहीं ठीक है, अगर उनको कह रहे हैं वो नहीं चाहते हैं तो हम लोग Mahagathbandhan से अलग होते हैं।
हाल ही में आप और आपके पिताजी श्री Jitan Ram Manjhi जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं Bihar के, आप लोगों का दिल्ली में अमित शाह जी के साथ मीटिंग हुआ।
जी जी जी।
थोड़ा सा अगर हमें बता पाए कि क्या किस मामले में मीटिंग था, क्या बात हुई, Bihar को लेके क्या आप लोगों का प्रपोजल अभी सामने आया है?
देखिए, जब हम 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 लोग ने रेजिग्नेशन दिया तो हम पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की मीटिंग बुलाए हैं और पार्टी के जितने भी प्रबुद्ध कार्यकर्ता हैं और जो पार्टी के बनाने में जिनका योगदान रहा है, सबसे मिल करके बातें हुई और सबने बहुत सारी बातें बोली और उसमें हर विकल्प चर्चाएं हुई और सबने आखिर में एक अधिकृत कर दिया मुझे। जब हम दिल्ली गए, दिल्ली जाने के पीछे बहुत सारा विकल्प था हमारे पास, तो उसमें एक विकल्प ये भी था। हमारी मुलाकात हुई माननीय गृह मंत्री जी से और उस मुलाकात में हम लोग की बहुत लंबी वार्ता हुई और Bihar के जो वर्तमान स्थिति है, चाहे राजनीतिक हो, चाहे जिस लोगों के लिए हम गरीब के लिए काम करते हैं, उनकी जो सामाजिक अभी दशा है और उनके लिए सरकार के द्वारा किस तरह से काम किया जा रहा है और कहाँ पर परेशानी है, और हम लोग समय समय पर सरकार को भी बोलते रहे हैं बंद कमरों में, चाहे कुछ ऐसे फोरम पर कि ये समस्या है, इसके साथ ऐसा होना चाहिए, कुछ भी ऐसी नीति है सरकार के उसके खिलाफ, सारी बातों पर चर्चा हुई और हमने एक ही प्रस्ताव रखा उनके सामने कि हम जिनके लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, जिनकी आवाज़ बनने की कोशिश कर रहे हैं, आपकी पार्टी का सहयोग चाहिए। उनके तरफ से आया कि हम लोग तो काम कर रहे हैं गरीबों के लिए, दलितों के लिए, और देखिए कि हम लोग हर स्तर पर दलितों को बढ़ाने की कोशिश करते हैं, उनको सर्वोच्च पद देने के बाद कहें आप हम लोग के साथ चलिए, आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आगे भी हम आपका सहयोग करते रहेंगे हर तरह से और पार्टी के रूप में आपका अस्तित्व बना रहेगा। तो हम लोग ने सोचा उसी समय कि नहीं, अगर हम लोग का मन है और मेल खा रहा है, हम लोग एक दूसरे से जो अंडरस्टैंडिंग है वो हो गई है, तो हमने इच्छा व्यक्त की अपने संरक्षक महोदय से कि हम लोग अभी ही अपने तरफ से कह देते हैं कि हम लोग आपके साथ चलेंगे, ऐसा उधर से भी ऐसा कोई बात नहीं थी। उनका था कि आप चाहेंगे तो अभी बोलें तो नहीं भी बोलेंगे तो एक समय आएगा ऐसा जब सब लोग एक हो जाएंगे और सब घटक दल मिल करके हम लोग पटना में एक ओकेज़न पर बोलेंगे।
हम्म,
हम कि नहीं, हम लोग ये चीज़ में विश्वास नहीं रखते हैं, हम लोग जब किसी के साथ हो जाते हैं तो हम अपने तरफ से बोल देते हैं और उस उसी समय हम लोग निकल करके आ, उनके साथ चलने के लिए हमने बोल दिया।
सर, आपने कहा Bihar के इश्यूज़ पे चर्चा हुई है, पर अगले एक साल में लोकसभा चुनाव होने ही वाले हैं, तो कोई सीट शेयरिंग पे भी कोई चर्चा हुआ है कि आपको कितने सीट मिलेंगे?
देखिए, सीट शेयरिंग पर देखिए मंच वो बड़े नेता हैं और उनके तरफ से वो तो डिलीवरी पार्ट इंड होता है पार्टी के तरफ से किसके गठबंधन को कितना देना, उनकी अंतिम मुहर लगती है। लेकिन उससे पहले भी प्रक्रिया होती है और भारतीय जनता पार्टी में बहुत सारी प्रक्रिया हैं, स्टेट लेवल पर बातें होती है और भी बात होने के बाद निकलती है और ऐसी बात नहीं है। अब हम लोग के बारे में बोला गया कि हम लोग भेदियाँ हैं, हम लोग के बारे में बोला गया उनकी हैसियत क्या है, हम लोग के बारे में बोला गया कोई छोटी दुकान है, लेकिन हम लोग की कोई बातचीत इस स्तर पर नहीं हो रही थी कहीं पर, एकदम सच बात है। हाँ, मुलाकातें होती थी और मुलाकात होने का बहुत सारा कारण होता है कि पुरन में आपके साथ रहे हैं, साथ चले हैं तो जान पहचान है और किसी जगह पर मुलाकात हो जाती है, लेकिन इस तरह की बातें नहीं हुई थी। जब एकाएक हमारे सामने कोई ऑप्शंस नहीं रहे, जब हमको इस तरह से छोड़ दिया गया बहुत सारे चीज़ों को बोल करके, तो हम लोगों ने बात की और सहमति जब बनी तो निश्चित तौर पर अब ये बातें होंगी और ये बातें होंगी तो सम्मानजनक बातें होंगी। हम लोग ने बात बोला था तो उनके तरफ से आश्वासन था कि पूरे सम्मान के साथ आप हमारे साथ हैं और आपकी प्रतिष्ठा हमारी प्रतिष्ठा है। तो 10 से 15 दिन में जब सब बातें होने लगेगी तो हम लोग साथ भी वार्ता होगी।
Bihar में एक तरफ जो Mahagathbandhan जो कोएलिशन है वो एक सोशल कोएलिशन है, अभी दूसरी तरफ हम देख रहे हैं BJP जैसे आप लोगों से बात कर रही है, चिराग पासवान से भी बात हो रही है, कुशवाहा जी से भी बात हो रही है, तो और एक सोशल कोएलिशन बनाने की कोशिश की जा रही है।
जी। जी। हम्म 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 हम्म।
अगला जो लोकसभा चुनाव है उसके बाद जो Bihar के चुनाव है, ये दोनों सोशल कोएलिशन के बीच में जो टक्कर होगा उसके बारे में आपका क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि एक BJP लेड कोएलिशन Bihar में सरकार में आ पाएगी और लोकसभा में भी आ, सीट ला पाएगी?
देखिए, अभी जो वर्तमान स्थितियां हैं, अभी माननीय नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री हैं पूरे देश में और उनका उनके समान का भी कोई नेता नज़र नहीं आ रहा है। और आप देखे होंगे कि कल ही पटना में एक बड़ी कयामत हुई और लोग जुटे, पंद्रह पार्टियां का जुटान हुआ और सबको एक ही चीज़ की चिंता थी कि नरेंद्र मोदी जी के सामने एक चेहरा दिया जाए, एक विकल्प दिया जाए, जो एक मजबूत चेहरा है, जो देश को आगे बढ़ा रहा है, विश्व स्तर पर देश का नाम हो रहा है और पूरी तेज़ी से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और सेना का गर्व गौरव भी प्राप्त हो रहा है और हर देशवासी उनको चाहते हैं, जहाँ भी जाते हैं देश दुनिया में हर जगह लोग हैं। तो उस चेहरे के सामने एक चेहरा कोशिश किया गया। लेकिन कल के मीटिंग में हम लोग देखें कि सब लोग तो मिले हैं, सब बैठे हैं, सबने बोला कि हमको भारतीय जनता पार्टी को भगा देना है, हटा देना है, लेकिन एक चेहरा नहीं दे पाए, एक संयोजक भी नहीं दे पाए। और Kejriwal जी मीटिंग से निकल गए और ऐसी और भी बहुत सारी बातें हुई, ममता बनर्जी की बातें हैं। और तो ये चेहरा खोजने की क्या बद है और को ये नुक्ताचीनी है या अफरा तफरी है कि हम एक चेहरा खोजें, लेकिन वो चेहरा खोज नहीं पा रहे हैं क्योंकि एक चेहरा सशक्त चेहरा है। और मेरा मानना है कि जब वो पंद्रह पार्टियां आई थी तो पंद्रह कैंडिडेट हैं उनके पास, प्रधानमंत्री के प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट उनके पास फिफ्टीन कैंडिडेट्स हैं और वो पंद्रह कैंडिडेट्स देश में नहीं हो सकते हैं, एक ही प्रधानमंत्री हो सकता है जिसका नाम नरेंद्र भाई मोदी है। और उस हिसाब से पब्लिक परसेप्शंस भी है और लोगों के बीच में अवधारणा भी है कि देश को अगर कोई आगे ले जा सकता है तो नरेंद्र मोदी हैं, दूसरा विकल्प ही नज़र नहीं आता है। दूसरे विकल्प में हर व्यक्ति कोशिश कर रहे हैं। सो लोकतंत्र में सबका अधिकार है, संविधान ने सबको अधिकार दिया है कि अपने हिसाब से सब अपनी राजनीति कर सकते हैं और किसी भी पद के लिए चुनाव लड़ सकते हैं, वो उनकी बातें हैं।
हम्म।
लेकिन मेरी जो बातें हैं कि इस देश में अभी इस तरह का माहौल है कि नरेंद्र मोदी जी के पीछे पूरा देश है और आने वाला चौबीस का जो चुनाव है पूरी तरह से NDA में रहेगा और जितने सीटों के साथ NDA ने चुनाव जीता था उससे कहीं ज़्यादा सीटों से फिर वापस आएगी। और जहाँ तक Bihar के परिप्रेक्ष्य में हम बात करें तो Bihar में तो उनचालीस सीट जीते थे जो मैक्सिमम होता है, इस बार भी उसी तरह का प्रदर्शन रहेगा। और विधानसभा की जहाँ तक बात करते हैं तो विधानसभा में भी इनके पास उसी उस तरह का चेहरा नहीं है।
हम्म।
हमारे माननीय Nitish Kumar जी पहले भी बोल चुके हैं कि हम 25 में तेजस्वी यादव को प्रोजेक्ट करेंगे, और एक तरफ बोलते हैं कि वो Jangal Raj पंद्रह साल पहले जब हम थे तो उससे पहले क्या था और हमने ऐसे किया उसे किया, बगल में बैठा के तेजस्वी यादव को उन दिनों की याद दिलाते रहते हैं जिसको Jangal Raj और जिससे निकल के Nitish Kumar आए, जिस Jangal Raj से लोग उब चुके थे, जहाँ पर भयक्रांत आक्रांत लोग थे और लॉ एंड ऑर्डर की समस्या थी, उससे Nitish Kumar जी का उपज हुआ था और Nitish Kumar जी उसके चैंपियन माने जाते थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन जब वो इधर कभी Mahagathbandhan के साथ, कभी NDA के साथ, फिर Mahagathbandhan के साथ आने के बाद उनका जो इमेज था, जो क्रेडिबिलिटी जिसको कहते हैं समाज में, वो क्रेडिबिलिटी कहीं ना कहीं खो गई और उसके कारण आज एक ऐसी स्थिति आन पड़ी है जहां जनता का विश्वास वो खो चुके हैं।
हम्म।
जब भी चुनाव होगा पच्चीस में, आप देखेंगे कि NDA घटक दल ही, जो भी NDA के घटक दल होंगे, सब मिल करके Bihar में भी वापसी करेंगे। देश में तो होगा ही, अब Bihar में भी अच्छी संख्या से वापसी करेंगे कि लोगों के बीच में जो लोकप्रियता थी Nitish Kumar की, जो क्रेडिबिलिटी जिसको कहते हैं, वो ख़त्म हो चुका है। इसलिए ख़त्म हो चुका है कि वो अपने वादों पर अडिग नहीं रहते हैं। विकास का मॉडल उन्होंने दिया शुरुआत में, बाद में जब NDA से अलग हुए, अभी Mahagathbandhan में है, अभी ऐसा कोई काम नहीं हो रहा, ना एक इंडस्ट्री ला पाने में वो सफल हो पा रहे हैं, चाहे किसी भी क्षेत्र में हो। आज के, आज भी परसेप्शन उनके पीछे चला गया है कि वो जिस हिसाब से उनका जो हाव भाव है, जिस तरह से उनका बॉडी लैंग्वेज है और जिन शब्दों का वो प्रयोग करने लगे हैं, उससे लगता है कि Nitish Kumar ji विचलित हैं, प्रेशर में हैं, उनके पीछे कोई और ब्रेन काम कर रहा है, तो ऐसे व्यक्ति के पीछे Bihar की जनता नहीं रहेगी। और जिनको वो सत्ता सौंपने की बात कर रहे हैं वो Jungle Raj के नायक रहे हैं, उनके वंशज हैं, तो हम समझते हैं Bihar में NDA के सिवा कोई विकल्प नहीं है।
हम्म। क्योंकि आपने ये विपक्षी मीट की बात की, Nitish Kumar ji ने जब आप छोड़ रहे थे Mahagathbandhan, उन्होंने एक बात की कि विपक्षी पार्टियों का मीट है, अगर आप लोग आ जाते हैं तो जितना भी बात होता वो BJP को पहुंचा देते। इस पे आप कैसे रिएक्ट करेंगे?
देखिए, इस पर रिएक्ट करने की क्या बात है, तो हर व्यक्ति जो समझदार है, राजनीति को समझता है, वो उस पर रिएक्ट करेगा, समझदारी होगी। राजनीति में, लोकतंत्र में ऐसा नहीं है कि हम सब व्यक्ति अगर किसी पार्टी से बात कर रहा है, वो स्वतंत्र है कहीं भी जाने के लिए आने के लिए, तो भेदिया तो नहीं हो जाता है।
हम्म।
हमको संविधान ने अधिकार दिया है कि मेरी मर्जी है कि हम किस Alliance के साथ रहें, ये मेरी मर्जी है कि हम किस पार्टी में चले जाएं, ये मेरी मर्जी है कि हम अपनी पार्टी को मर्ज करें ना मर्ज।
हम्म हम्म।
हर पार्टी की अपनी रणनीति होती है। जनता दल यूनाइटेड की रणनीति थी कि हमको मर्ज करने का प्रस्ताव दिया, हमारी रणनीति थी कि नहीं हमको अपनी आइडेंटिटी बचा के रखना चाहिए। तो इसमें बुरा तो कुछ नहीं, उनके पार्ट ऑफ व्यू से नहीं बुरा है, लेकिन ये कह देना कि हम भेदिया बने हुए थे, अगर ऐसा उनको लगता था तो पहले बता दिए होते कि आप भेदिया काम कर रहे हैं, आपको तेईस तारीख के मीटिंग में हम नहीं बुलाएंगे तो हम लोग नहीं जाते हैं तेईस तारीख के मीटिंग में, चाहे उससे हम लोग अलग हो जाते हैं। हम, हम ऐसे भी नहीं कर रहे थे कि हमको बुलाइए, लेकिन इस तरह की बातें कर करके पूरा एक व्यक्ति को, हम सिर्फ Hindustani Awami Morcha को उन्होंने नहीं गलत कहा, वैसे बहुत सारी पार्टियों को वो भेदिया बना दिए और जो उनके साथ रह रहे हैं उन पर भी शंका वो कह रहे हैं। हो सकता है कि और भी लेफ्ट पार्टियां हैं, और भी पार्टियां हैं, कांग्रेस है, उनको भी कल भेदिया कह दें।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है कि आपकी क्रेडिबिलिटी ख़राब है, आप NDA से आए हैं, NDA में आज भी आपका जो रघुवंश जी हैं वहाँ वो उप, उप साथी यहाँ पर है सभापति उपसभापति राज्यसभा में, वो आपके पार्टी के वहाँ से नहीं आप उनको हटाए हैं, तो हो सकता है कि एक ब्रिज का काम वो भी कर रहे हैं, तो आप पर भी बोला जा सकता है।
हम्म।
आप हमेशा जब मन करता है तब Bihar को अपने कारणों से इधर से उधर कर लेते हैं। तो भेदिया शब्द तो ये, ये दर्शाता है कि छोटियों, जो छोटी पार्टी है, जो आगे बढ़ना चाहता है, खास करके दलित की पार्टी है, उसके सफलता से वो विचलित हो चुके हैं और वो नहीं चाहते हैं कि वो आगे बढ़े। और जहाँ तक मीटिंग्स के बात है, मीटिंग में जो भी बातें हो रही थी सब तो आप लोगों के पास था, एक एक मीटिंग की बातें तो बाहर आ रही थी, वो मीटिंग के बीच से ही देख रहे हैं कि आ रहा है कि ये ये बोल रहे हैं, अब लाइव चल रहा है। तो जब लाइव जो सारा चीज़ चल रहा है उसमें हम क्या बताते हैं उनको, क्या भाजपा को हम बताते हैं? तो ये तो हंसने वाली बात है, सोचने वाली बात। इसीलिए हम कहते हैं जो Nitish Kumar ji थे पहले, वो इस तरफ Mahagathbandhan में आने के बाद इतने प्रेशर में, पता नहीं क्या प्रेशर है, उनका जो बॉडी लैंग्वेज है, उनकी जो भाषा है, उनका जो हाव भाव है एकदम चेंज हो चुका है। और ये परसेप्शन डाउन द लाइन जा रहा है और ये परसेप्शन इतना ख़राब जा रहा है कि जनता अविश्वास करने लगी है। इसलिए 25 में उनकी वापसी अब नहीं होगी, अब वो ख़त्म हो चुके हैं।
सर एक आखिरी सवाल, अब एक परसेप्शन पूरे देश भर में ये भी है कि Bihar जात पात की राजनीति के ऊपर नहीं जा पा रहा है, उस चंगुल में फंसा है सब बहुत सालों से, मतलब डेकेड्स, ओवर द डेकेड्स। सो भारतीय राजनीति के स्टैंडर्ड में आप भी एक यंग पॉलिटिशियन हो, तो इसको लेके आप आपको कभी ये चीज़ खलती है कि Bihar उतना डेवलप हो नहीं पाया अभी तक?
निश्चित तौर पर मैं एज ए एक समाज के चिंतक होने के नाते और इस समाज, इस व्यवस्था में हमारा हम भी है, इसके पार्ट है, तो दुख तो होता है। अगर कास्ट Politics जब तक रहेगा विकास नहीं होगा, क्योंकि विकास में अगर कोई रोड़ा है, विकास में कोई सबसे बड़ा विघ्न डालता है तो कास्ट Politics जाता है। आप देखिए ना कि कास्टिज्म ऐसा है कि कास्टिज्म पर ही उत्पन्न हुई है सारी पार्टियां, और वो को पता है कि हमारा एक कॉपीराइट है इस कास्ट पर, हम कुछ भी करें, कितना भी गलत करें, जहाँ जाएंगे वो कास्ट मेरे साथ चला जाएगा। तो इस तरह की अवधारणा से चेंज होना चाहिए। और हम समझते हैं कि NDA जो है इस Politics से ऊपर Politics कर रही है और सबको लेकर चलने का काम कर रही है। तो हमको आशान्वित होना चाहिए कि जब हम एक नया दौर शुरू होगा, जो आने वाला विधानसभा का चुनाव है, उसमें इससे हम लोग उभर पाएँ। नहीं तो अगर इन लोग रहेंगे तो कभी नहीं उभर, उभर पाएंगे। इनके बाद जैसे माननीय Nitish Kumar जी के देखिए ना, सोशल इंजीनियर हैं, आप दलित को महादलित बना दिए, आप पिछड़ा को अति पिछड़ा में डिवीजन कर रहे हैं, कुछ कास्ट को उठा करके आप एसटी बना रहे हैं, किसके लिए? वोट लेने के लिए। बाद में आप एसटी आपके मैंडेट में है ही नहीं, वो तो यूनियन लिस्ट में आता है, और आप किसी कास्ट को एसटी यहाँ से बना देते हैं, उसके बाद वहाँ जाकर के वो ख़त्म हो जाता है, वो बेचारे फिर ऐसे घूम रहे हैं। तो इस तरह तोड़ फोड़ की राजनीति करना, कास्ट को डिवाइड कर कर कास्ट के बेसिस पर वोट लेने का, ये जनता समझ चुकी है। विकास मॉडल होना चाहिए, जो विकास है नहीं। और हम लोग आशान्वित हैं कि जब नयापन आएगा Bihar में, क्योंकि 20 साल एक व्यक्ति ने 20 साल राज किया, 20 साल के बाद कितने जनरेशन चेंज हो जाता है, अब नया जो जनरेशन आ रहा है निश्चित तौर पर कास्ट Politics से अब अपने आप को निकलना चाह रहा है। हमारी सोच नहीं, हम तो उस जनरेशन उस समय शुरुआत हमने शुरू की थी जब ये शुरू हुआ था। अब के जनरेशन जो आज के नए वोटर्स हैं वो इस बात में विश्वास नहीं रखते हैं। इसलिए आने वाला चुनाव जो 25 का चुनाव होगा वो अलग चुनाव होगा और पूरी तरह से इस कास्ट Politics से Bihar निकल चुका होगा।
ठीक है, संतोष सुमन जी, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, बहुत धन्यवाद आप सबको भी।